हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का RAJASTHAN ACADEMY पर। मैं प्रवीण सिंह आप सभी लोगों के साथ में, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, lab Assistant यानी प्रयोगशाला सहायक के लिए फिजिक्स की क्लासेस लेकर के आ रहा हूं। और फिजिक्स की क्लासेस के अंतर्गत हम अभी तक दोस्तों टोटल नौ टॉपिक जो हैं आप लोगों के कंप्लीट कर चुके हैं। ठीक है, अब हम आज स्टार्ट करने जा रहे हैं परमाणु यानी कि atom, Bohr's model of hydrogen atom जो हमारा एक टॉपिक है उसको आज हम कंप्लीट करने जा रहे हैं। और आज का ये वीडियो देखने के बाद में आपके फिजिक्स का सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। मैं आज ही इसी वीडियो के अंदर पूरी जो एटॉमिक फिजिक्स आपके दे रखी है, जो बोर मॉडल दे रखा है, वो पूरा का पूरा कंप्लीट करवा दूंगा। ठीक है, उसके बाद में अपने जो है इस फिजिक्स के अंतर्गत इसमें कुछ भी बाकी नहीं रहने वाला। लगभग हमने अस्सी क्लासेस थ्योरी की अपलोड करी है और तेरह क्लासेस modal paper की भी अपलोडेड है, और भी क्लासेस अब जो है आप लोगों के लिए क्वेश्चन प्रैक्टिस की अपलोड की जाती रहेगी। ठीक है, चलिए दोस्तों, तो आज की क्लास करते हैं स्टार्ट। इस चैप्टर से लगभग तीन से चार क्वेश्चन जो है आप लोगों को एग्जाम में देखने को मिलेंगे। अब मैं आपको क्वेश्चन भी दिखा देता हूं। जैसे कि पीवाईक्यूज के अंदर अगर हम देखें तो सबसे पहले ये क्वेश्चन दो हज़ार सोलह में पूछा गया था कि हाइड्रोजन परमाणु में इलेक्ट्रॉन की आयनाइजेशन एनर्जी यानी कि आयनीकरण ऊर्जा तेरह पॉइंट छह इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, तो ड्यूटेरियम परमाणु में इलेक्ट्रॉन के लिए यह है। तो यहाँ एनर्जी का डायरेक्ट फॉर्मूला होता है, वो आपको यूज करना है, चाहे हाइड्रोजन हो चाहे ड्यूटेरियम हो। हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम दोनों के ही परमाणु संख्या या परमाणु क्रमांक अगर हम देखते हैं तो वो सेम होता है। कितना होता है जेड? जेड होता है एक। ठीक है, और चूंकि यहाँ किसी भी प्रकार की कक्षा की बात नहीं की गई है तो यहाँ पर हम लेंगे कक्षा एन बराबर वन ही। तो हाइड्रोजन के लिए अगर एन बराबर वन ले रहे हैं तो ड्यूटेरियम के लिए भी एन बराबर वन लेंगे और जेड है ही सेम। तो आपको मैं अभी आगे जब फॉर्मूला बताऊंगा तो आपको पता चलेगा कि आपके जो ऊर्जा है वो केवल और केवल परमाणु क्रमांक जेड और उसकी कक्षा के ऊपर डिपेंड करता है। तो कक्षा और परमाणु क्रमांक दोनों के दोनों सेम है, तो इसका मतलब ड्यूटेरियम की भी जो आयनीकरण ऊर्जा है वो कितनी होगी, तेरह पॉइंट छह इलेक्ट्रॉन वोल्ट ही होगी। फिर था नेक्स्ट क्वेश्चन, बोर मॉडल के अनुसार इलेक्ट्रॉन का n बराबर दो कक्षा में कक्षीय कोणीय संवेग होगा। तो कक्ष कोणीय संवेग है एन एच अपॉन में टू पाई। कितना है, N H upon two pi. N क्या है, तो कक्षा है आपकी, क्या है, कक्षा। एन की वैल्यू टू पुट करते ही टू से टू कट गया, एच अपॉन पाई इसका आंसर। ये आपके क्वेश्चन था, एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन ही आए हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्रिशियम, यानी कि ये जो ट्रिटियम होता है आपका हाइड्रोजन का समस्थानिक है, ये परमाणु की n बराबर टू अवस्था के लिए बोर कक्षा की त्रिज्या होगी। तो जो त्रिज्या होती है दोस्तों वो होती है R N is equal to zero point five two nine. क्या होती है? Zero point five two nine angstrom में, ठीक है। किसके अंदर? ये तो है हमारी एंगस्ट्रम के अंदर। और ये कब होती है? जब एन बराबर वन होता है। और आर एन के लिए जनरल जो फॉर्मूला दिया जाता है वो फॉर्मूला दिया जाता है आप लोगों के क्या दोस्तों, तो इसका फॉर्मूला है N square A naught upon में जेड, और ए नॉट की वैल्यू है ये zero point five two nine, और एन स्क्वायर हो गया टू यानी कि फोर, जेड हो जाएगा वन ही। तो इसका मतलब हमें करना है केवल इसका फोर से मल्टीप्लाई। क्या करना है? फोर से मल्टीप्लाई करना है। और आपको पता है कि ये लगभग पॉइंट पाँच सौ है, यानी आधा, आधा और आधा एक, आधा और आधा फिर डेढ़, डेढ़ और दो, तो लगभग इसका आंसर जो है वो दो पॉइंट कुछ आएगा। तो हम इसका आंसर ये कहेंगे, क्यों? एक एंगस्ट्रम बराबर होता है टेन की पावर माइनस टेन मीटर, ठीक है। और ये जो है zero point five two nine, इसको चार टाइम्स अगर ऐड करेंगे तो लगभग टू से ऊपर ही जाएगा, क्योंकि ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन यानी थर्टी, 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 चार यानी बारह, तो यही आंसर आ जाएगा two point one two into ten की पावर माइनस टेन मीटर। तो ये आपके दो हज़ार सोलह के पेपर में, किसमें? दो हज़ार सोलह के पेपर में आए हुए क्वेश्चन थे, जो आपने देखा कि हमने मात्र तीन मिनट में तीनों क्वेश्चन कंप्लीट कर दिए। अगर आप एग्जाम में ये क्वेश्चन करते तो मुझे नहीं लगता कि तीन मिनट भी लगते, दो से डेढ़ मिनट के ये क्वेश्चन थे और आप कर सकते थे, और इन तीनों के मिला के छः नंबर आपके आ सकते थे। तो लगभग हमने जो है छः नंबर का कंटेंट इस चैप्टर के अंदर तैयार होने वाला है, ठीक। चलो अब दोस्तों हम समझेंगे सबसे पहले कि आखिर में ये जो एटम है इसकी उत्पत्ति वगैरह के बारे में थोड़ी सी जानकारी मैं आपको दूंगा, उसके बाद में हम इसके जो बोर मॉडल है उसके ऊपर आ जाएंगे, ठीक है। तो जो परमाणु है दोस्तों, क्या परमाणु, ठीक है, इस परमाणु को ही हम क्या कह रहे हैं? एटम। क्या कह रहे हैं? एटम। आपको बता दूं कि एक दोस्तों हमारा वैशेषिक दर्शन नामक एक ग्रंथ है। क्या ग्रंथ है? एक ग्रंथ है हमारा वैशेषिक, वैशेषिक दर्शन। ये वैशेषिक दर्शन जो एक ग्रंथ है, उस ग्रंथ के अंदर महर्षि हुए हैं कणाद। कौन? महर्षि कणाद। ये भारतीय दर्शन शास्त्री थे। इन्होंने कहा कि ऐसा कण जो अविभाज्य हो, कण जो अविभाज्य, यानी कि जिसे तोड़ा नहीं जा सकता हो। तो परमाणु एक ऐसा कण होता है जो अविभाज्य होता है और इसे वैशेषिक दर्शन नामक एक ग्रंथ के अंदर भारतीय दर्शन शास्त्री महर्षि कणाद ने जो है इसे परमाणु कहा है। इसके बाद में जो परमाणु के बारे में पूरी सिद्धांतिक रूप से इसकी जानकारी जो है वो सर्वप्रथम कौन से वैज्ञानिक ने प्रस्तुत करी थी, या हम कह सकते हैं परमाणु सिद्धांत जो प्रस्तुत करा है वो हमारे 1803 के अंदर किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? डाल्टन के द्वारा। 1803 में डाल्टन ने जो है दोस्तों आपके इस चीज को प्रस्तुत करा था। तो ये बात आप लोगों को याद रखनी है, ठीक है। फिर इसके बारे में इस परमाणु की स्टडी के लिए अलग-अलग मॉडल आए, जिसमें कि आपका मैं अलग-अलग नाम बता देता हूं केवल, और वो नाम ही आपके काम के हैं, बाकी उसके बारे में आप स्टडी नहीं करनी है। जैसे कि सबसे पहले आपके नाम आ जाता है तो वो आ जाता है थॉमसन मॉडल। कौन सा मॉडल? Thomson model. और इस थॉमसन मॉडल को ही हम तरबूज मॉडल भी कहते हैं, ठीक है, क्योंकि इन्होंने परमाणु की जो तुलना है वो तरबूज से करी थी। इसके बाद में दोस्तों आपके आ जाता है रदरफोर्ड, ठीक है, रदरफोर्ड मॉडल। इस रदरफोर्ड ने जो है परमाणु के केंद्र वगैरह के बारे में बहुत अच्छी जानकारी जो है हमें दे दी थी। और इसके बाद में आया दोस्तों क्या, तो हाइड्रोजन व हाइड्रोजन के सदस्य, एक मिनट, हाइड्रोजन व हाइड्रोजन के सदस्य परमाणु के लिए के लिए हाइड्रोजन और हाइड्रोजन के सदस्य परमाणु के लिए बोर मॉडल। कौन सा मॉडल आया? बोर मॉडल आ जाता है, ठीक है, एक मिनट, बोर मॉडल। ये बात आपको याद रखनी है और हमारे यही काम का है। हमें हाइड्रोजन और हाइड्रोजन के सदस्य यानी हाइड्रोजन के सम्मान ही, उसी के सम्मान जो परमाणु होंगे उन परमाणुओं के लिए बोर मॉडल जो है वो प्रस्तुत किया गया। क्या प्रस्तुत किया गया? बोर मॉडल प्रस्तुत किया गया। और अगर आप सिलेबस में देखेंगे तो स्पष्ट रूप से आपके सिलेबस में यही चीज़ मेंशन है, देख लीजिए कि परमाणु और फिर हाइड्रोजन परमाणु का बोर मॉडल, यानी परमाणु के बारे में आपको थोड़ी बहुत जानकारी हो ही जाएगी जब बोर मॉडल पढ़ रहे हैं तो। और फिर आप बोर मॉडल के बारे में पढ़िए, मतलब हमें थॉमसन और रदरफोर्ड के बारे में कुछ भी नहीं पढ़ना है, वैसे ये आप केमिस्ट्री में थोड़ा बहुत पढ़ चुके होंगे। अब हम पढ़ने जा रहे हैं बोर मॉडल के बारे में, ठीक है। चलिए, तो अब हमारा टॉपिक है बोहर मॉडल, ठीक है। अब हिंदी में आपको जो है ये डायरेक्ट बोर ही मिलेगा, बोहर नहीं मिलेगा। तो बोर कहें चाहे बोहर कहें या चाहे आपके जो कहना है वो कह सकते हैं, बस इसमें क्या कहा है वो याद होना चाहिए, ठीक है। तो अब दोस्तों ये जो बोहर मॉडल है ये डेनमार्क के एक वैज्ञानिक थे। कहाँ के? डेनमार्क। और ये डेनमार्क के वैज्ञानिक हुए हैं नील्स बोर। कौन? नील्स बोर। इस नील्स बोर नामक वैज्ञानिक ने जो है रदरफोर्ड और आपके थॉम्सन मॉडल से जो चीज़ें प्राप्त करी उन चीज़ों को मिक्स करते हुए इसने चिर सम्मत भौतिकी यानी कि जो आपके फिजिक्स के कुछ कॉन्सेप्ट्स को लगाते हुए, मैकेनिकल फिजिक्स के कुछ कॉन्सेप्ट्स को लगाते हुए इसने जो है आपके इस परमाणु के बारे में अपना एक मॉडल प्रस्तुत करा। उस मॉडल का नाम भी रखा गया क्या? Bohr model. तो इन्होंने इस मॉडल को जब प्रस्तुत करा तो जो पीछे हमारे रदरफोर्ड और थॉम्सन मॉडल की कमियां थी उन कमियों को इसने कंप्लीट करा, उन कमियों को इसने दूर कर दिया। उन कमियों को दूर करने के लिए जो बोहर मॉडल है या जो बोहर सिद्धांत है उसके अंदर कुछ अभिग्रहित है, कुछ पोस्टुलेट्स हैं, कुछ ऐसी बातें हैं जो आप लोगों को जो है दोस्तों याद रखनी पड़ेगी। मतलब जो इन्होंने जो है पहले से ही कुछ चीज़ों को इन्होंने माना कि ऐसा होगा तो ऐसा होगा, यानी कि इन्होंने कुछ चीज़ें अभिग्रहित के रूप में इन्होंने पहले से, जैसे मैथ्स के अंदर थ्योरम होती है उस थ्योरम के रूप में इन्होंने कुछ चीज़ों को एक्सेप्ट करा है, तो वो सबसे पहले हमें याद होने चाहिए। तो आप लिखेंगे कि बोर सिद्धांत के, बोर सिद्धांत के अभिग्रहित, ठीक है, किसके बारे में बात करेंगे? बोर सिद्धांत के जो अभिग्रहित है उनके बारे में हम बात करने जा रहे हैं। ठीक, समझ में आ गई बात, क्लियर है? चलिए तो अब बात कर लेते हैं। देखो, सबसे पहला जो इन्होंने अपना पोस्टुलेट दिया है वो ये दिया कि जो रदरफोर्ड है उन्होंने कहा था कि हाइड्रोजन या कोई भी ऐसा परमाणु उसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो घूमते हैं, परिक्रमण करते हैं। तो अगर परिक्रमण करते हैं तो मैकेनिक्स के अकॉर्डिंग वो जब घूमते जाएंगे घूमते जाएंगे एनर्जी लॉस होगा ही। तो एनर्जी लॉस होने के बाद वो कभी न कभी तो केंद्र के अंदर जाना चाहिए इलेक्ट्रॉन, जबकि ऐसा नहीं होता है, उसका स्थायित्व है, परमाणु तो स्थिर रहता है। तो उस चीज़ को दूर करने के लिए बोहर ने कहा कि परमाणु जो होता है, जो एटम होता है, वो परमाणु में इलेक्ट्रॉन कुछ निश्चित, कुछ निश्चित त्रिज्याओं, कुछ निश्चित त्रिज्याओं की, निश्चित त्रिज्याओं की कक्षाओं में ही परिक्रमण करता है। ठीक है, तो परमाणु में जो इलेक्ट्रॉन है वो कुछ निश्चित त्रिज्याओं की जो कक्षा होती है उसके अंदर ही घूमता है, ऐसा जो है सबसे पहले इन्होंने माना है। ठीक, फिर इन्होंने कहा कि इन कक्षाओं में ये जब परिक्रमण करेगा तो इलेक्ट्रॉन जो है अपने अंदर से कुछ विकिरणों को उत्सर्जित नहीं करेगा जब कुछ फिक्स कक्षाओं में है तब। तो इस प्रकार से क्या कह सकते हैं हम, अगर विकिरण हो ही नहीं रहा, कुछ ऊर्जा का उत्सर्जन हो ही नहीं रहा, तो हम कह सकते हैं कि वो कक्षाएं क्या कहलाएगी, स्थायी कक्षाएं कहलाएगी। तो हम कह सकते हैं कि कुछ निश्चित कक्षाओं में ही परिक्रमण करता है। तो इस प्रकार की विशिष्ट यानी स्पेशल विशिष्ट कक्षाओं को स्थायी कक्षा कहा गया। ठीक है, तो जो इस प्रकार की कुछ विशिष्ट कक्षाएं थी उनको स्थायी कक्षाएं कहा गया। और इसी के साथ में यह भी कहा गया कि प्रत्येक कक्षा के अंदर जो परिक्रमण करने के लिए आपको भाई फोर्स भी तो चाहिए, किसी भी चीज़ को सर्कुलर मोशन करने के लिए फिजिक्स में आपने पढ़ा होगा कि उसके अंदर आपको क्या चाहिए होता है, एक अभिकेंद्रीय बल जरूरी होता है। तो जो अभिकेंद्रीय बल है वो कहाँ से मिल रहा है, तो जो नाभिक है उसके अंदर जो प्रोटॉन है वो और इलेक्ट्रॉनों के बीच का जो आकर्षण बल है उसकी वजह से ये जो इलेक्ट्रॉन है अपनी निश्चित कक्षाओं में परिक्रमण कर सकते हैं। ये चीज रदरफोर्ड ने नहीं बताई थी लेकिन बोर ने बता दी। ठीक, तो ये पहला पोस्टुलेट। दूसरा अभिग्रहित क्या कहता है, और दूसरा अभिग्रहित बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि दूसरे अभिग्रहित से अभी बताऊंगा कि आपके पीछे जो क्वेश्चन आया है वो दूसरे अभिग्रहित से आया है। कैसा दूसरा अभिग्रहित? दूसरे अभिग्रहित में ये कहा गया कि इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर परिक्रमण कर रहा है लेकिन कुछ निश्चित कक्षाओं में कर रहा है। तो जो निश्चित कक्षाएं हैं वे निश्चित कक्षाएं कौन सी होगी, जिनके अंदर इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग कितना होना चाहिए, एच अपॉन टू पाई का पूर्णांक गुणज हो। समझ में आ गई बात? तो आपको यहां ये बात याद रखनी है कि इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर उस कक्षा में परिक्रमण करता है। इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर उस कक्षा में परिक्रमण करता है। कौन सी कक्षा में परिक्रमण करेगा? जिसका परिक्रमण करता है, जिसमें इलेक्ट्रॉन का इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग, इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग, जिसे आप L से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, और उसकी वैल्यू होती है h upon two पाई। तो कोणीय संवेग h upon two पाई का पूर्णांक गुणज हो। ठीक है, पूर्णांक गुणज का मतलब क्या है भाई? एक दो तीन चार पाँच ऐसे मल्टीपल में होना चाहिए। ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ, L N is equal to, L equal to क्या होता है, एम वी आर होता है एक तो जनरल, और यहाँ पर जो आपके दिया गया है, जो आपकी केमिस्ट्री के अकॉर्डिंग ये डेराइव होता है, या मॉडर्न फिजिक्स में जो आपके परमाणु के इलेक्ट्रॉन होते हैं उनका कोणीय संवेग होता है एच अपॉन टू पाई। तो एंथ कक्षा के लिए कितना हो जाएगा, एन एच अपॉन में टू पाई। समझ में आ गई बात, क्लियर है। और जहाँ पर, जहाँ एन बराबर होगा वन टू थ्री, समझ में आ गई बात। एन क्या होगा, ये जो एन है ये आपकी होती है मुख्य क्वांटम संख्या। ठीक है, एन क्या होती है, मुख्य क्वांटम संख्या होती है। तो L N is equal to M V R N is equal to N H upon two pi होगा। समझ में आ गई बात। तो यही तो पूछा था, देखो पीछे क्वेश्चन क्या था कि बोर मॉडल के अनुसार इलेक्ट्रॉन का एन बराबर टू कक्षा में कक्षीय कोणीय संवेग, कक्षीय कोणीय संवेग क्या था, N H upon two pi, N की वैल्यू टू पुट करते एच अपॉन पाई आ गया। ठीक है, तो ये बात आपको याद रखनी है। और एक बात याद रख सकते हैं आप ये कि जो आपका एच अपॉन टू पाई है उसे हम एच बार से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, यानी L N is equal to आप कह सकते हो एन एच बार। ठीक है, ये चीज़ इसलिए बताई क्योंकि कई बार एग्जाम के अंदर देखा गया है कि आपको एच अपॉन टू पाई न दे करके डायरेक्ट एच बार दे दिया जाता है और वहाँ फिर हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये एच बार आखिर में नई चीज़ क्या आ गई। ठीक है, तो एच बार कोई नई चीज़ नहीं है, ये पुरानी चीज़ ही है जो आप लोग पढ़ते हुए आ रहे हैं। ठीक है, क्लियर है। चलिए थर्ड पोस्टुलेट क्या कहता है? थर्ड पोस्टुलेट कहता है कि स्थायी कक्षाएं जो होगी इनके लिए परमाणु की ऊर्जा निश्चित होती है। ठीक, तो ये बात आप याद रखेंगे कि स्थायी कक्षा के लिए परमाणु, स्थायी कक्षा के लिए परमाणु की ऊर्जा निश्चित होती है। ठीक है, तो परमाणु की जो एनर्जी है वो निश्चित होती है, ये बात आप लोगों को याद रखनी है। सर ये निश्चित कैसे होती है? तो देखिए भाई, सपोज करिए कि एक कक्षा के अंदर एनर्जी है कितनी, ए सपोज करो एन टू एक कक्षा है जिसके अंदर एनर्जी है ई एन टू, और एक और आपके ले ली गई E N one. N one क्या है, सपोज करो और कोई कक्षा है। ठीक, तो एक कक्षा के अंदर एनर्जी है ई एन वन, एक में है ई एन टू। इन दोनों का जो आप डिफरेंस लेंगे वो डिफरेंस आइंस्टीन की जो इक्वेशन है या आइंस्टीन प्लांक समीकरण है उसके अनुसार क्या होगा, एच म्यू, और एच म्यू को लिख सकते हैं एच सी अपॉन में लैम्डा, यानी कि डेल्टा ई एनर्जी का डिफरेंस कितना हो जाएगा, एच सी अपॉन में लैम्डा। तो हम कह सकते हैं कि जो स्थायी कक्षाएं हैं उनके लिए एनर्जी निश्चित हुई या नहीं हुई ना निश्चित, तो आप कह सकते हैं कि एनर्जी डिफरेंस जो होगा वो एच सी अपॉन लैम्डा होगा या एच म्यू होगा। तो यहाँ से एक चीज़ और पता चली कि म्यू बराबर होता है सी अपॉन लैम्डा, और ये आगे हमारे काम आएगी जब हम हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम बोर मॉडल का जो है वो पढ़ेंगे तब। समझ में आ गई बात, क्लियर है आप सभी लोगों के लिए? तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि परमाणु क्या है। तो कण ऐसा जो अविभाज्य हो, और वैशेषिक दर्शन जो एक ग्रंथ है उसके अंदर महर्षि कणाद ने भी ये कहा है, और फिर इसका हम कहें केमिस्ट्री लेवल पर जो है इसका सबसे पहले प्रतिपादन या सिद्धांतिक रूप से प्रतिपादन किसने किया, तो डाल्टन सिद्धांत में हुआ 1803 के अंदर। फिर इसके लिए थॉम्सन मॉडल आया, फिर रदरफोर्ड मॉडल आया, फिर थर्ड नंबर पर आया आपके हाइड्रोजन और हाइड्रोजन के सदृश जो परमाणु होते हैं उनके लिए बोर मॉडल। इस बोर मॉडल को डेनमार्क के वैज्ञानिक नील्स बोर ने जो है प्रतिपादित किया था। इसमें बोर सिद्धांत के कुछ पहले जो है पोस्टुलेट्स कुछ अभिग्रहित रखे गए थे। जैसे पहला अभिग्रहित है कि परमाणु में इलेक्ट्रॉन कुछ निश्चित त्रिज्याओं की कक्षाओं में ही परिक्रमण करता है। इस प्रकार की जो विशिष्ट कक्षाएं होंगी उनको आप स्थायी कक्षा कहते हैं। इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर उसी कक्षा में परिक्रमण करेगा जिस कक्षा के इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग एच अपॉन टू पाई का पूर्णांक गुणज होगा, यानी कि कक्षीय कोणीय संवेग क्या कह सकते हैं, N H upon two pi होता है। ठीक, फिर थर्ड आ जाता है कि आपकी स्थायी कक्षा के लिए जो परमाणु है उसकी एनर्जी निश्चित होती है, वो निश्चित कितनी होती है, एस सी अपॉन में लैम्डा। ठीक है, क्लियर है आप सभी लोगों के लिए, किसी प्रकार की कहीं भी कोई दिक्कत नहीं हो रही होगी। चलिए अब पढ़ते हैं हम आगे की चीज, और आगे की जो भी चीजें बता रहा हूं वो डायरेक्ट एग्जाम के अंदर आती है। सबसे पहले आप लिखेंगे इलेक्ट्रॉन कक्षाओं, इलेक्ट्रॉन कक्षाओं की त्रिज्या। किसकी बात कर रहे हैं हम? बात कर रहे हैं जो इलेक्ट्रॉनों की कक्षाएं हैं उन कक्षाओं की अब हम जो है त्रिज्या निकालने जा रहे हैं। समझ में आ गई बात, क्लियर है? चलिए, तो इसको इंग्लिश में अगर कोई लिख रहा है तो लिख सकता है रेडियस ऑफ इलेक्ट्रॉन ऑर्बिट्स। ठीक है, हम रेडियस निकालने जा रहे हैं जो इलेक्ट्रॉन्स के ऑर्बिट है उनकी। अब इसका जो फॉर्मूला डेराइव होता है वो डेरिवेशन हमारे कहीं भी किसी प्रकार से कोई काम नहीं आता, हमें मेनली जो इसके फॉर्मूलाज हैं वो डायरेक्ट याद रखने हैं। तो सबसे पहले तो आर एन का जो सबसे बड़ा फॉर्मूला है जिसके अंदर कुछ भी कांस्टेंट पुट नहीं कर रहा, डायरेक्ट लिखवा रहा हूं, वो याद रखेंगे। तो epsilon square N square H square, ठीक है, अपॉन में पाई एम जेड ई स्क्वायर, ठीक है, epsilon naught N square N square H square upon में pi M Z E square. Epsilon naught constant है, आप लोग जानते हैं। एन स्क्वायर यानी एन जो है वो क्या है, आपकी कक्षा है, एच क्या है, कांस्टेंट है, और पाई कांस्टेंट है, एम क्या है, उस परमाणु का द्रव्यमान है, जेड क्या है, उसके परमाणु क्रमांक है, ई क्या है, तो इलेक्ट्रॉन का जो आपका इलेक्ट्रॉन है उसका जो ऊपर दर आपके आवेश होता है उसकी वैल्यू है। ठीक है, समझ में आ गई बात। अब ये तो हुआ जनरल फॉर्मूला, जिसको आप कह सकते हैं कि इससे से ही अब मैं जो आगे दो चार चीज़ें लिखवा रहा हूँ वो डेराइव हुई है या इसी में कहीं ना कहीं वैल्यू पुट करने पर आई है। जैसे कि अगर हम कहते हैं Z बराबर वन के लिए, यानी कि हाइड्रोजन की प्रथम कक्षा की त्रिज्या। प्रथम कक्षा यानी कि n बराबर है वन और हाइड्रोजन यानी कि Z बराबर है वन, ठीक। तो Z और n यहाँ पुट करते ही हमारे पास में आर वन की वैल्यू जो है वो क्या आ जाएगी, epsilon naught H square upon में पाई एम ई स्क्वायर, ये आ जाएगा। और इसके अंदर जैसे ही आप epsilon naught H pi M E इन सब की वैल्यू पुट करोगे तो इन सब की वैल्यू पुट करने पर ये जो आंसर देगा वो आ जाएगा आपके zero point five two nine, ये तो आएगा एंगस्ट्रम में। इसी एंगस्ट्रम को अगर आप पिकोमीटर में बदलते हैं तो आता है 52.9, जिसे लगभग हम कहेंगे 53 पिकोमीटर। और इसे ही अगर हम मीटर में बात करें तो इसका आंसर आएगा zero point five two nine into ten की पावर माइनस टेन मीटर, ठीक है। अब मीटर से सेंटीमीटर न किलोमीटर न ये आप लोगों को बदलने आते ही हैं। तो आप ये कह सकते हैं कि आर वन बराबर zero point five two nine angstrom होता है, ठीक है। क्यों याद रखना है सर ये? अरे ये इसलिए याद रखना है क्योंकि अभी क्वेश्चन बताया था ना, डायरेक्ट पूछते हैं इसको। और इसको आप जो है क्या कहेंगे, तो इसको आप ए नॉट से रिप्रेजेंट करेंगे। समझ में आ गई बात, क्लियर है। अब ये आर वन यानी हाइड्रोजन के लिए प्रथम कक्षा की त्रिज्या कितनी होती है, 0.529 एंगस्ट्रम। तो ऐसे तो क्या सर हर बार कैलकुलेशन करने बैठेंगे? नहीं। अब मैं यहाँ जनरल फॉर्मूला लिखवा देता हूँ। देखो भाई, आर एन बराबर, अब आपको केवल इतना याद रखना है कि N square A naught upon में जेड होता है, ठीक है, ये होता है। ये बात आप लोगों को याद रखनी है। क्लियर है आप सभी लोगों के? क्या होता है आर एन यानी कि किसी भी एन वी कक्षा की त्रिज्या निकालनी है अगर, तो आप क्या करेंगे, उस परमाणु की जो भी कक्षा की त्रिज्या निकालनी है वो पुट कर दोगे, और साथ में फिर ए नॉट, ए नॉट की वैल्यू कितनी है पीछे बता दी है मैंने, 0.529 एंगस्ट्रम में, पिकोमीटर में पुट करनी है तो 53 पुट कर देना, मीटर में पुट करनी है तो 0.529 इंटू टेन की पावर माइनस टेन मीटर पुट कर देना, ठीक। ये ए नॉट को ही सब रिप्रेजेंट कर रहे हैं, और एन स्क्वायर और जेड आपको जो भी परमाणु दे रखा है उससे निकलेगा। जैसे कि अगर हम इसके अंदर एक क्वेश्चन करते हैं छोटा सा, तो आप क्वेश्चन नोट डाउन करेंगे। बेसिक क्वेश्चन करवा रहा हूँ, हालांकि एक तो मैंने करवा दिया पीछे आपको जो आया हुआ है, और एक करवा रहा हूँ L I plus plus आयन के लिए प्रथम कक्षा की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो हमें क्या निकालना है, लिथियम प्लस प्लस। ठीक है, अब लिथियम प्लस प्लस सबसे पहले तो, तो मैं आपको बता चुका हूं वैसे भी पीछे कि हाइड्रोजन, ये जो आपका बोर मॉडल है उसको लिखवाने से पहले ही मैंने क्या लिखवाया था, हाइड्रोजन और हाइड्रोजन के सदस्य, यानी कि अब इसका देखेंगे तो इसके ऊपर चार्ज कितना होगा। देखो भाई लिथियम होता है थ्री नंबर पे, यानी तीन इलेक्ट्रॉन थे, दो ये छोड़ चुका है, बचे कितने, एक इलेक्ट्रॉन। तो एक इलेक्ट्रॉन बचते ही ये हाइड्रोजन के समान हो गया ना, हुआ ना हाइड्रोजन के समान, तो बस वही चीज़ है। तो जो भी परमाणु आप बोर मॉडल के लिए यूज करेंगे वो हाइड्रोजन के सदस्य होना चाहिए। अब हम निकालने जा रहे हैं लिथियम प्लस प्लस के लिए, तो देखो लिथियम का जेड यानी परमाणु क्रमांक कितना है, तीन, एन क्या लेना है, प्रथम कक्षा यानी कि एक, तो जेड और एन की वैल्यू आ गई। अब देखो आर एन बराबर एन स्क्वायर यानी वन का square into A naught, A naught की वैल्यू कितनी है, तो ए नॉट की जगह आप जो भी पुट करना है वो ले सकते हैं। मैं ले रहा हूँ अभी 53 पिकोमीटर वाली, ठीक है, अपॉन में जेड यानी कि थ्री, तो ये हो जाएगा 53 अपॉन में थ्री। मैंने ये क्यों लिया था पिकोमीटर वाला, क्योंकि अगर मैं एंगस्ट्रम वाला लेता तो 0.529 में तीन का भाग देना टफ था मेरे लिए, लेकिन तीन का इसमें दे सकते हैं, कितना आएगा, ती सत्रह तिया इक्यावन होता है, यानी सत्रह तो आएगा ही आएगा, फिर लगा दो पॉइंट, बचेगा दो यानी कि छः, फिर वापस छः, बस। तो ये आंसर है इसका। समझ में आई बात। तो आर वन लिथियम के लिए कितना हो जाएगा, सत्रह पॉइंट छियासठ पिकोमीटर इसका आंसर हो जाएगा। समझ में आ गई बात। तो आपको सबसे पहले इसके अंदर ये रट लेना है कि इलेक्ट्रॉन कक्षाओं की त्रिज्या जो है उसका फॉर्मूला क्या है, तो R N is equal to epsilon naught N square H square upon में पाई एम जेड ई स्क्वायर। ठीक है, जेड बराबर वन और एन बराबर वन पुट करने पर हाइड्रोजन की जो प्रथम कक्षा की त्रिज्या है वो आ जाती है R N is equal to epsilon naught H square upon pi M E square. इसमें वैल्यू पुट करेंगे, आंसर आ जाएगा zero point five two nine angstrom को, चाहे फिफ्टी थ्री पिकोमीटर को, चाहे zero point five two nine into ten की पावर माइनस टेन मीटर को। समझ में आ गई बात, तीनों ही सेम है। और जो ये आर वन है इसको हम कह रहे हैं ए नॉट. तो अब हमने एक जनरल ट्रिक के रूप में फॉर्मूला निकाल दिया रेडियस का क्या, R N is equal to N square A naught upon में जेड। अब चाहे कोई भी परमाणु दे, यहाँ मैंने लिथियम लिया था, अब मैं आप लोगों को एक और क्वेश्चन दे रहा हूँ, वो आप खुद करेंगे घर पे बैठ कर के आराम से, ठीक है। और ये आपका लीजिए, सपोज करिए क्या है, तो आपका कार्बन प्लस फाइव, ठीक है, की तीसरी कक्षा, सॉरी तीसरी नहीं, सिक्स्थ, सी प्लस फाइव की सिक्स्थ कक्षा का, सिक्स्थ कक्षा की त्रिज्या ज्ञात करो, ठीक है। ये मैंने आपको क्वेश्चन दे दिया कि कार्बन प्लस पाँच है, ठीक है, उसकी सिक्स्थ नंबर की जो कक्षा होगी उसकी आप त्रिज्या निकालिए, ठीक है। इस टाइप का ही क्वेश्चन आता है, देखो हमने पीछे भी करा है, वापस से बता देता हूँ, जो अभी जुड़े हैं तो देख लो एक बार वापस क्वेश्चन को, कि हमने पहला ही क्वेश्चन देखो ये रहा 58 नंबर पर, क्या है क्वेश्चन 58 नंबर पर कि आप बताइए कि ट्रिशियम यानी कि ट्राइट्रियम जो होता है, ठीक है, यहाँ हिंदी में इन्होंने ट्रिशियम लिखा है जबकि ट्राइटियम होता है, हाइड्रोजन का ये समस्थानिक है, और एन बराबर टू अवस्था के लिए बोर कक्षा की त्रिज्या, तो मैंने डायरेक्ट फॉर्मूला क्या लगाया, R N is equal to N square A naught upon Z, A naught की वैल्यू फिक्स है, एन की वैल्यू टू दी है, टू का स्क्वायर फोर अपॉन में जेड, जेड की वैल्यू कितनी हो जाएगी एक ही, तो बस। और यहाँ तो ये दे भी रखा था, देखो ऐसा डायरेक्ट कर सकते थे आप, देखने की जरूरत ही नहीं थी, ठीक है। समझ में आई बात? तो ऐसे ही क्वेश्चन आप लोगों को एग्जाम के अंदर पूछे जाते हैं, ठीक है, समझ में आ रही है ना बात? चलिए ठीक है दोस्तों, तो अब हम मिलेंगे अगली क्लास के अंदर। मैं लॉन्ग क्लास नहीं ले रहा हूँ, अभी कुछ प्रॉब्लम है इसलिए, ठीक है, जो हमारा सॉफ्टवेयर है वो वापस से कुछ प्रॉब्लम कर रहा है, अभी सुबह ही उसको अपडेट करके सही करा था इसलिए, तो कोई दिक्कत नहीं है। आज की क्लास जो है हमारी हो चुकी है, अब नेक्स्ट क्लास जो आएगी वो आपके लिए बड़ी ही आएगी और उसके अंदर फिर ये टॉपिक अपना कंप्लीट हो जाएगा और वो क्लास कल आ जाएगी आपके, ठीक है। आज आठ जून है, नौ जून को आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा और नौ जून तक जो भी स्टूडेंट्स हमारे नोट्स ले रहे थे उनको कंप्लीट सिलेबस का नोट्स भी प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। सिक्स्थ जो है टॉपिक्स के नोट्स ऑलरेडी प्रोवाइड करवा चुके हैं, चार टॉपिक के रहे हैं वो आज जो है आप लोगों को प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। केवल एटम वाला रहेगा जो कल आपको एक साथ मिल जाएगा, ठीक है। Love you all of you, take care and please इस क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद आप सभी लोगों का।